एक आसान सी ट्रिक से बनाएं गुब्बारे के जैसी फूली फूली makke ki roti.
इस ग्लास से मैंने दो ग्लास मक्के का आटा ले लिया है। इसमें गेहूं का आटा नहीं मिलाया है। आप चाहें तो तीन से चार चम्मच गेहूं का आटा मिला सकते हैं। और इसी ग्लास से डेढ़ ग्लास पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। मीन्स आप जितना भी आटा ले रहे हैं उससे थ्री फोर्थ आपको पानी लेना है। और इसमें डाल देंगे एक चम्मच घी या फिर बटर, इससे टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है इसलिए डालिएगा। और थोड़ा सा नमक, हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम डालेंगे। पानी में उबाल आ गया है, फ्लेम बंद कर देंगे और अब इसमें डाल देंगे मक्के का आटा। एक हाथ से डालना शुरू रखेंगे और दूसरे हाथ से थोड़ा-थोड़ा चलाते रहेंगे। वैसे आप इसे बाद में भी मिक्स कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजीली ये हो जाता है। आपको इस समय देख के लग रहा होगा इसमें पानी ज़्यादा हो गया है, पर ऐसा नहीं होगा। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है, अगर आपको लग रहा है कि आप इससे कुछ सीख सकते हैं, प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही मुझे ये भी बताइएगा आप लोग ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये मिक्स हो गया है। इसे ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख दीजिए, जब तक ये थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पर ना आ जाए। ये थोड़ा ठंडा हो गया है, इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। आप सेम आटे से पराठा भी बना सकते हैं और रोटी भी बना सकते हैं, दोनों को बनाने की प्रोसेस एक ही है। और यहाँ पर मैं तवा गर्म होने के लिए रख दे रही हूँ। इसे गुथ लेंगे। अगर आपको ये ड्राई लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, जैसा कि मुझे भी लग रहा है ये थोड़ा ड्राई है तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। गर्म या ठंडा कोई भी डाल सकते हैं। आटा गुथ गया है। इससे आपको जितनी बड़ी रोटी बनानी है उतनी बड़ी लोई ले लेंगे। अच्छे से रोल कर लेंगे। इसे आप बटर पेपर पर भी बेल सकते हैं। बटर पेपर पर बेलना आसान हो जाता है। मैं यहाँ पर थोड़ा सा मक्के का आटा डस्ट कर रही हूँ और हल्के हाथों से बेलेंगे। ये साइड से क्रैक होती है थोड़ी-थोड़ी, बाद में आप उसे ठीक भी कर सकते हैं या फिर डब्बे के ढक्कन से कट भी कर सकते हैं। अगर आपको प्लेन चाहिए साइड से एकदम तो उस तरह से भी कर सकते हैं। इस तरह से कर दीजिए, ये प्लेन हो जाएगी। पर एकदम प्लेन चाहिए तो आप कट कर लीजिएगा। और बहुत ज़्यादा पतली नहीं बेलना है, थोड़ी सी मोटी ही रखना है। तवा गर्म हो गया है, तवे पर डाल देंगे। जब तक एक रोटी हो रही है दूसरी रोटी बेल लेंगे। मक्के की बाजरे की रोटी एकदम पतली नहीं अच्छी लगती है, थोड़ी सी मोटी ही अच्छी लगती है। ये हो गई है, इसे पलट लेंगे। बिल्कुल ऐसी ही चाहिए एक तरफ से। तब तक हमारी दूसरी बेल कर रेडी है। इसे बेलने में मेहनत बिल्कुल नहीं लगती है क्योंकि एकदम हल्के हाथों से ही बेलना होता है। जब तक इधर से ब्राउन स्पॉट ना आ जाए तब तक इसे पलटना नहीं है। ये देखिए, ये इधर से हो गई है, हल्के ब्राउन स्पॉट आ गए हैं। इसे उठा लेंगे और दूसरी रोटी डाल देंगे। अगर आपको उधर से हल्की सी भी कच्ची लग रही है तो पहले पीछे के साइड से सेकिएगा और फिर पलट लीजिएगा। आँच को कम रखना है, मतलब मीडियम रखना है, नहीं तो जलने लगेगी।
मक्का बाजरा बहुत ही जल्दी से जलने लगता है। ये देखिए फूल कर रेडी है और अब इसे इस तरह से सेक लीजिए। साइड से भी ये अच्छी क्रिस्पी हो जानी चाहिए, तभी ज़्यादा टेस्टी लगती है।
दोनों तरफ से पलटते हुए अच्छे से सेक लीजिए। अगर आपके फ्रेंड्स और फैमिली में कोई ऐसा है जिन्हें makke ki roti पसंद है, उनके साथ रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा।
ये लीजिए, ये तैयार है। अब इसमें हम लगा देंगे बटर या फिर घी। और मैं आज इसे सर्व कर रही हूँ लहसुनी पालक मटर और साथ ही सरसों का साग और थोड़ी सी मूली। आप चाहें तो इसके साथ अचार, प्याज भी सर्व कर सकते हैं, पर मुझे ये ऐसे ही अच्छी लगती है।
आप इसे बनाएं और फिर मुझे बताइए कैसी बनी है। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.